Chapter 2 का एग्जाम्पल नंबर 15 सॉल्व करते हैं। Factorise x cube minus twenty three x square plus one forty two x minus one twenty. हमें क्वेश्चन के अंदर ना एक क्यूबिक पॉलिनोमियल दे रखा है। देखो इस पॉलिनोमियल में x की जो हाईएस्ट पावर है वो 3 है, इसका मतलब ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है। और जो क्यूबिक पॉलिनोमियल होते हैं ना वो तीन लीनियर Polynomials को आपस में मल्टीप्लाई करने की वजह से बनते हैं। और फैक्टराइज करने का मतलब है कि हमने इस बड़े पॉलिनोमियल को, इस क्यूबिक पॉलिनोमियल को ब्रेक करके वो वाले तीन लीनियर Polynomials फाइंड करने हैं जिन्हें मल्टीप्लाई करने की वजह से ये वाला पॉलिनोमियल बना है। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्यूबिक Polynomials को फैक्टराइज करने की तो एक ही टेक्निक है, इसी टेक्निक को यूज करके हम सारे क्यूबिक Polynomials को फैक्टराइज करते हैं। स्टेप नंबर 1, जो सबसे पहले आपको पॉलिनोमियल दे रखा है ना, उस पॉलिनोमियल को आपने px assume कर लेना है। अब देखो इस पॉलिनोमियल के अंदर ना लास्ट में ये जो कांस्टेंट नंबर है, कांस्टेंट नंबर माइनस वन ट्वेंटी है, तो आपने माइनस वन ट्वेंटी के सारे के सारे फैक्टर्स को लिखना है। माइनस वन ट्वेंटी कौन कौन से नंबर से डिवाइड हो जाता है उन सारे नंबर्स को लिखना है। तो माइनस वन ट्वेंटी के फैक्टर्स हैं plus minus one, plus minus two, plus minus three, plus minus four, five, six, eight, ten, twelve, fifteen, twenty, twenty four, thirty और सिक्सटी। ये वो सारे नंबर्स हैं जो कि माइनस वन ट्वेंटी के फैक्टर्स हैं। देखो माइनस वन ट्वेंटी कोई भी नंबर अगर 2 से डिवाइड होता है ना तो इसका मतलब वो माइनस टू से भी डिवाइड होता है। कोई नंबर अगर 3 से डिवाइड हो जाता है तो वो माइनस थ्री से भी डिवाइड होता है, तो इसलिए प्लस माइनस दोनों के साइन को लेना होता है। अब एक एक करके ना हम वैल्यूज पुट करके देखेंगे कि इनमें से वो कौन सा फैक्टर है जिसके ऊपर हमारे पॉलिनोमियल की वैल्यू 0 आती है। तो काफी सारे नंबर्स हैं, यहां से 1 से स्टार्ट करते हैं। तो देखो फर्स्ट टाइम में ही आ जाएगा। पहले पॉलिनोमियल की वैल्यू ना 1 पे फाइंड करते हैं। पी ऑफ 1 फाइंड करने के लिए पॉलिनोमियल के अंदर जहां जहां पे x लिखा हुआ है आपने x की जगह पे 1 को पुट करना है। देखो x की जगह पे 1 को लिखा, ऊपर क्यूब है तो आपने भी क्यूब लगाना है। फिर माइनस ट्वेंटी थ्री का minus twenty three as it is, x की जगह पे 1 को लिखा, ऊपर स्क्वायर है तो आपने भी स्क्वायर डालना है। फिर प्लस वन फोर्टी टू को ऐसे ही लिखना है और x की जगह पे 1 पुट किया, लास्ट में माइनस वन ट्वेंटी का minus one twenty as it is. 1 का क्यूब 1 ही होता है, 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, उसे माइनस ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट माइनस ट्वेंटी थ्री आएगा।
142 multiply by one is equal to 142 और ये minus one twenty as it is. अब देखो जो पॉजिटिव नंबर्स है ना, ये 142 और 1, इन दोनों को ऐड करके 143 आ रहा है और नेगेटिव नंबर्स को ऐड करके भी माइनस वन फोर्टी थ्री आ रहा है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेते हैं और रिजल्ट आ रहा है जीरो। लकीली फर्स्ट टाइम पर ही जीरो आ गया। अगर वन पुट करने पे जीरो ना आता ना तो फिर माइनस वन पुट करके देखते, माइनस वन पे, पे भी अगर जीरो ना आता तो फिर टू पुट करते, फिर माइनस टू पुट करते, फिर थ्री पुट करते, फिर माइनस थ्री पुट करते। आपने तब तक वैल्यूज पुट करते जाना है जब तक जीरो नहीं आ जाता। तो यहां तक हमने कर लिया है। x की वैल्यू वन पुट करने पे पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो आ रही थी। देखो x की वैल्यू वन पुट करने पे जीरो आ रहा है ना, तो वन को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो बन जाता है x माइनस वन। तो इसका मतलब x माइनस वन वो हमारे पॉलिनोमियल का फैक्टर है। वन पुट करने पे वैल्यू जीरो आ रही थी ना, तो x माइनस वन वो हमारे पॉलिनोमियल का फैक्टर है। ध्यान रखना इस पॉइंट को, साइन की गलती मत करना। x की वैल्यू वन पुट करने पे जीरो आ रहा था ना, तो वन को लेफ्ट हैंड साइड पे लेके जाओ, x माइनस वन बनता है, वो हमारे पॉलिनोमियल का फैक्टर है। और इसका रीजन आप लिखोगे बाय फैक्टर थ्योरम। तो फर्स्ट फैक्टर तो हमें मिल गया हमारे पॉलिनोमियल का। अब अगले स्टेप के अंदर जो हमें पॉलिनोमियल दे रखा है ना, उस पॉलिनोमियल को हम डिवाइड कर देंगे इस फैक्टर से, x माइनस वन से। पहला फैक्टर आपने ऐसे पता लगा लेना है। अब बाकी के फैक्टर्स इस तरह से पता लगाएंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, बार बार थोड़ी हिट एंड ट्रायल मेथड करते रहेंगे। तो फर्स्ट फैक्टर जब आपको पता चल जाए, अगले स्टेप में आप क्या करोगे, पॉलिनोमियल को डिवाइड कर दोगे जो पहला फैक्टर आपको मिला है उससे। तो अब हम डिवाइड करते हैं हमारे पॉलिनोमियल को x माइनस वन से। डिवीजन आपको आती है तो अच्छी बात है, मैं फिर भी एक बार आपको सारे स्टेप्स एक्सप्लेन कर देता हूं। ये जो हमें क्वेश्चन में पॉलिनोमियल दे रखा था, सबसे पहले तो हमने उस पॉलिनोमियल को लिख लिया, x माइनस वन से हमने डिवाइड करना है। अब देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म पे फोकस करो, x है और यहाँ पे फर्स्ट टर्म है एक्स क्यूब। तो x को किससे मल्टीप्लाई किया जाए ताकि एक्स क्यूब बन जाए, तो उसका आंसर है एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे आप एक्स स्क्वायर को लिखोगे और दोनों से मल्टीप्लाई करना है, x multiply by x square is equal to x cube, और माइनस वन को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर आएगा। अगले स्टेप में साइन सबके चेंज कर देने हैं और ये नीचे वाला साइन लेना होता है। अब एक्स क्यूब और माइनस एक्स क्यूब ये दोनों तो आपस में कैंसिल आउट भी हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखो दोनों तरफ एक्स स्क्वायर है ना, तो minus twenty three plus one तो बचेगा minus twenty two x square. इन दोनों टर्म्स को ऊपर से आगे कैरी फॉरवर्ड कर लिया।
अब देखो यहाँ पे फर्स्ट टर्म है minus twenty two x square. अब आप ये सोचो कि x को किससे मल्टीप्लाई करें ताकि ये बन जाए minus twenty two x square बन जाए। तो x को माइनस ट्वेंटी टू एक्स से मल्टीप्लाई करें तो ये बन जाता है। तभी यहाँ पे हमने माइनस ट्वेंटी टू एक्स लिखा और आपने दोनों से मल्टीप्लाई करना है। X multiply by minus twenty two x वो बन जाएगा minus twenty two x square, और माइनस वन को माइनस ट्वेंटी टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का ट्वेंटी टू एक्स बनेगा। अगले स्टेप में साइन सबके चेंज करने हैं। अब ये minus twenty two x square और प्लस का ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर ये कैंसिल आउट हो जाते हैं। यहाँ पे one forty two minus twenty two is equal to one twenty x और ये वन ट्वेंटी कैरी फॉरवर्ड कर लिया माइनस का। तो यहाँ तक क्लियर। अब देखो यहाँ पे है वन ट्वेंटी एक्स और यहाँ पे है सिर्फ एक्स। अब आप सोचो x को किससे मल्टीप्लाई करें ताकि वन ट्वेंटी एक्स बन जाए। तो आंसर है वन ट्वेंटी। वन ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करने पे वन ट्वेंटी एक्स बनता है। तो यहाँ पे आप वन ट्वेंटी को लिखोगे और दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, x multiply by one twenty is equal to one twenty x और माइनस वन से वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करें तो माइनस वन ट्वेंटी आता है। साइन सबके चेंज करने हैं। अब ये देखो ये भी कैंसिल आउट हो जाता है, ये भी कैंसिल आउट हो जाता है। माइनस वन ट्वेंटी और प्लस वन ट्वेंटी कैंसिल आउट होते हैं तो रिजल्ट आ रहा है जीरो। हमेशा यहाँ पे रिमाइंडर जीरो ही आएगा, मतलब कंप्लीट डिवीजन होगी ही होगी, क्योंकि ये फैक्टर था ना, जो फैक्टर्स होते हैं वो कंप्लीटली डिवाइड करते ही करते हैं। तो डिवाइड करने के बाद ये ऊपर ये हमें कोशेंट मिल गया। तो ये वाला जो कोशेंट है इसे क्यू एक्स से आपने रिप्रेजेंट कर देना है। ये हमें मिल गया कोशेंट ना। अब बस थोड़ा सा ही रह गया, अगले पेज पे इसके आगे सॉल्व करते हैं। डिवाइड करने के बाद अगले स्टेप में आप लिखोगे dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. अब इनके रिस्पेक्टिव वैल्यूज पुट करते हैं। डिविडेंड की जगह पे लिख देते हैं पी एक्स, जो हमें पॉलिनोमियल क्वेश्चन में दे रखा था। डिवाइजर हमारा x माइनस वन है, क्योंकि x माइनस वन से हमने डिवाइड किया था, और डिवाइड करने के बाद क्वोशेंट आया था x square minus twenty two x plus one twenty, और क्योंकि कंप्लीटली डिवाइड हो गया था तो इसका मतलब रिमाइंडर जीरो है। तो अगले स्टेप में इस प्लस जीरो को लिखने की जरूरत ही नहीं है, बाकी दोनों टर्म्स को आपने एज इट इज लिखा। देखो पहला फैक्टर तो हमने हिट एंड ट्रायल मेथड से निकाल लिया था। डिवाइड करने की वजह से ये वाला जो क्वोशेंट आया ना, जब हम इसकी स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करेंगे तो ऐसा करने से बाकी के दोनों फैक्टर्स भी पता चल जाएंगे।
देखो यहाँ पे लास्ट में अब स्प्लिट करने जा रहे हैं इसे ना, यहाँ पे लास्ट में 120 है और एक्स स्क्वायर के आगे 1 है, तो 1 मल्टीप्लाई बाय 120 is equal to 120। तो हमने दो ऐसे नंबर सोचने हैं जिन्हें प्लस करके माइनस ट्वेंटी टू आए और मल्टीप्लाई करने के बाद 120 आए। तो माइनस टेन और माइनस ट्वेल्व ये दो ऐसे नंबर्स हैं, अगर आप इन दोनों को ऐड करो तो माइनस का 22 आता है और मल्टीप्लाई करो तो ये 120 आ जाता है। तो ये वाली जो मिडिल टर्म है ना माइनस ट्वेंटी टू एक्स, इसे आप स्प्लिट कर दोगे, इसे आप ब्रेक करके दो पार्ट्स में ऐसे लिखोगे माइनस टेन एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स। अब फर्स्ट टू टर्म्स में से कॉमन लेना है और लास्ट टू टर्म्स में से कॉमन लेना है। फर्स्ट टू टर्म्स में से x कॉमन आ रहा है, एक्स स्क्वायर में से एक x कॉमन ले लिया तो एक x बच जाएगा, और यहां से अगर आपने x कॉमन ले लिया तो ये माइनस और टेन बच जाएगा। लास्ट टू टर्म्स में से माइनस ट्वेल्व कॉमन लेना है, माइनस और ट्वेल्व कॉमन लिया तो ये वाला सिर्फ x बचेगा। अब ये वाला जो प्लस का साइन है ना, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि ये दो माइनस के साइन से मिलकर बना हुआ है, उसमें से एक माइनस का साइन आपने कॉमन ले लिया तो एक बच गया, और 120 होता है 12 मल्टीप्लाई बाय 10, तो 12 तो कॉमन ले लिया तो सिर्फ 10 बचेगा। अब x माइनस टेन यहां पर भी है, x माइनस टेन यहां पे भी है, तो x माइनस टेन को कॉमन लेते हैं। x माइनस टेन को जब कॉमन लेंगे, यहां से x और यहां से माइनस ट्वेल्व, वो अगली ब्रैकेट में बचेगा। तो ये जो x माइनस वन है ना, ये जो हमारा फर्स्ट फैक्टर था, ये तो एज it is चलता रहेगा, इसके अंदर आपने कोई चेंज नहीं करना। और डिवाइड करके ये जो हमारे पास क्वोशेंट आया था, जब आप इसकी स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म करोगे तो वहां से हमें बाकी के दो फैक्टर्स भी मिल जाएंगे। तो जो हमें पॉलिनोमियल दे रखा था वो क्यूबिक पॉलिनोमियल था, और हमने उसे ब्रेक करके वो तीनों Polynomials फाइंड कर लिए, वो तीनों लीनियर Polynomials फाइंड कर लिए जिन्हें मल्टीप्लाई करने की वजह से ये वाला पॉलिनोमियल बना होगा। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.